तो आज की जो मेरी रेस्पी है बहुत ही सिंपल और बहुत ही असान है और इसके बहुत सारे फाइदे भी है तो जो कि मैं इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी तो इस वीडियो में लाज तक आप मेरे साथ बने रहिएगा आज की जो रेस्पी है बहुत ही सिंपल है लेकिन इसके फाइदे बहुत है तो चलिए बनाना शुरू करते हैं आज की रेस्पी ये हैं हमारी आज की रेस्पी साग की जिसको चौलाई का साग बोला जाता है तो चौलाई का साग जो होता है वो तीन तरह के होते हैं तो एक होता है ग्रीन कलर की छोटी छोटी पत्ती वाली और एक होते है ग्रीन कलर की बड़ी बड़ी पत्तियां और एक होती है रेड कलर की चुलाई साग और जो आज मैं बनाने जा रही हूँ वो ग्रीन कलर की जो बड़े पत्ते वाली चुलाई साग होती है तो आज मैं वो आपके साथ शेयर करूँगी हमने यहाँ एक किलो साग लिया है और उसको अच्छे से हमने बीच लिया है और धो के अब हम उसे काटना शुरू करेंगे तो इस तरीके से हम सभी साग को रफली चॉप कर लेंगे इस साग को बिहार में ठरिया साग के नाम से जाना जाता है और दिल्ली और मंबई में इसको चुलाई साग के नाम से जाना जाता है तो अगर ये साग आपको कहीं भी मिले तो इस साग को आप जरूर बनाईए और हमें इस रेसिपी में क्या-क्या चाहिए वह देख लेते हैं तो हमें चाहिए होगा प्याज, पान से छे हरी मेर्च, अदरक, लहसुन और एक टमाटर तो हमने लहसुन और अदरक को अच्छे से खल में कूट लिया है और जो प्याज है उसको बारिक-बारिक चौप कर लिया है और टमाटर को भी यहां हमने बारिक-बारिक चौप कर लिया है यह देशी टमाटर है, अराम से गल जाती है तो आप इसे हलका सा मोटा भी रखेंगे, तब भी कोई दिक्कत नहीं है तो अब हम गैस पे एक कढ़ाई चढ़ाएंगे और जब तेल पक जाए तो उसमें हम एड़ करेंगे तेजपत्ता तेजपत्ता का कलर थोड़ा सा चेंज हो जाए तो उसमें हम एड़ करेंगे जीरा और जब जीरा चिटक ने लग जाये तो उसमें हम अड़ करेंगे जो हमने हरी मिर्च लिद् ही, 4 से 5 कट करके तो उस तरीके से हम इसमें अड़ कर देंगे और जब थोड़ा सा मिर्ची का भी कलर चेंज हो जाए, पक्खे, तग उस stage पे हम अड़ करेंगे, यहां पे लाल मिर्च, लाल मिर्च हमने इसलिए एड़ किया है, क्योंकि इससे साग में कलर बहुत सुन्दर आता है, जब आप इसमें मिर्च का मसाला एड़ करेंगे, उस टाइम आप अपना गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखेगा, जिससे की जो लाल मिर्च है वो जले नही तब तक आपको इसे पकाना है, तो इस तरीके से आप इसे एक चम्मच की सायता से इसे मिला दीजिए, और सुनहेरा कलर होने तक इसे पका लीजिए, जब प्याज अच्छे से पक जाए, तो अब इसमें हम एड़ करेंगे थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक, तो हमने यहा पर यह देसी टमाटर है, बहुत जल्दी गल जाती है, तो हमने इसे ढख के पकाया, तो यहां देख सकते हैं, कि यह कितने अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है, और अच्छे से इसे मिला देंगे, और याद रखिएगा, इसमें हमने कोई मसाले अड़ नहीं किये है, अगर आ इसे सभी साग को अच्छे से जो प्याज टमाटर है, अच्छे से इसे मिला दीजिए, और यहां पर अब इसे पकाएंगे, पांच मिनट तक ढख के, और याद रखिएगा, इसमें पानी की भी जरूरत नहीं होती है, साग में अपना ही पानी होता है, उसी में यह अच्छे मिनट हो चुके हैं, अब हमने इसका धकन हटाया, तो आप देख सकते हैं, कि साग का किस तरी के कलर हो गया है, बिल्कुल चेंज हो गया है, पानी उसने हलका सा छोड़ दिया है, तो इसे स्टेज पे फिर से हम इसे अच्छे से चलाएंगे, और अब यहां पर हम ढख के इस देख से पंदरा मिनट के लिए बिल्कुल गयास का फ्लेम जो है, लो कर देंगे, और पंदरा मिनट के लिए छोड़ देंगे, और इसे पकने देंगे, तो यह जो साग है ना, इस साग को जरूर बनाएए, क्योंकि इस साग के बहुत सारे फायदे होते हैं, जो कि आप सुन तो बच्चों को तो यह जरूर खिलाओ और इसमें अगर किसी को कब्ज की शिकायत है तो इस साग का सेवन करेंगे तो कब्ज की समस्या भी आपकी दूर होएगी इम्मिनिटी पावर स्ट्रॉंग होता है तो बहुत सी साग के बैनिफिट्स है और इस साग में कैल्शियम, पो तो देख सकते हैं यहां पे 15 मिनट हो चुके हैं और धक्कन हटा दिया गया है और यहां पे यह कितना सुन्दर लग रहा है साग देखने में इसका जो सारा पानी था वो सूख चुका है और चौलाई साग की सूखी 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 सबजी कितनी सुन्दर लग रही है देखन मन्द है तो इस रेस्पी को जरूर ट्राइ कीजिएगा और इसका जायका जो है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखके बताईगा बहुत ही सिंपल रेस्पी है और बनाना तो बहुत असान है ही और इसका जायका भी बहुत-च्छा लगता है तो अगर आपको वीडियो पसंद मिलते हैं आने वाली नेक्स्ट वीडियो में अपना धिहान रखेगा बाई